उत्तर प्रदेश के वाराणसी में आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Kashi Vishwanath Corridor का उद्घाटन करने जा रहे हैं और इस मौके पर बीजेपी जो है देश के अलग-अलग हिस्सों में भी आ, मंदिरों में पूजा अर्चना कर रही है और मुंबई में भी इसी तरह का एक आयोजन किया गया है। हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी नेता कृपा शंकर सिंह मौजूद है। सर, आपसे समझना चाहेंगे कि बाबुलनाथ मंदिर में भी, मुंबई में जो प्रसिद्ध मंदिर है, यहाँ पर भी पूजा अर्चना का कार्यक्रम है, किस तरह का ये प्रोग्राम रहेगा और यहाँ पे कौन-कौन नेता रहेंगे?
मैं दो दिन से देख रहा हूँ पूरे देश में आपके माध्यम से, अलग माध्यम से पूरा देश उत्साहित होकर के हर हर महादेव, हर हर महादेव और बनारस की तरफ निकल चुका है। लेकिन हर देश के कोने कोने से लोग वहाँ पहुँच नहीं पाएंगे। इसलिए आदरणीय जेपी नड्डा साहब जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा कि देश में हर जगह स्क्रीन लगा करके पूजा अर्चना करके संतों का प्रणाम करके ये कार्यक्रम करें। तो महाराष्ट्र में दो हज़ार के ऊपर जगह का कार्यक्रम होगा। अभी मुंबई में जैसे बाबुलनाथ में आदरणीय देवेंद्र फडणवीस साहब जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो यहाँ आएंगे। अपने चंद्रकांत पाटिल साहब जो बीजेपी अध्यक्ष हैं वो हड़पसर में हैं। पूना में आशीष शेलार जा रहे हैं, प्रवीण दरेकर को थाना किया गया है, सुधीर मुनगंटीवार जो है वहाँ पे हैं। ऐसे सभी जिलों में जो मतलब हमारे मिनिस्टर रहे हों, चाहे विधायक हों, चाहे कार्यकर्ता हों, उत्साह से कार्यक्रम साझा कर रहे हैं।
सर, लेकिन आ, ये बड़े अच्छी बात है कि उत्तर प्रदेश में इस तरह का ये कॉरिडोर जो बन रहा है, लंबे समय से इसकी मांग भी थी, लेकिन उत्तर प्रदेश में चुनाव है कुछ महीनों के बाद और इसको चुनावी राजनीति से जोड़कर भी देखा जा रहा है कि पोलराइज करने की कोशिश जो है बीजेपी इस माध्यम से हिंदुत्व की लाइन की लकीर को और बड़ा करने की कोशिश जो है इस माध्यम से कर रही है।
मुझे लगता है कि बीजेपी और हिंदू एक सिक्के के दो पहलू हैं। चुनाव की दृष्टि से क्यों? मैंने कहा ना कि जब प्रधानमंत्री जी आए थे तो उन्होंने एक वाक्य पूर्व कहा था, उसका संकल्पना की थी। दो हज़ार सत्रह में एक संत उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनता है जो संत परंपरा से हैं, और कितना बड़ा सौभाग्य था इस प्रदेश को कि आज चाहे विकास का काम हो, चाहे कॉरिडोर की मतलब पुनर्रचना हो, ये जो काम है इसको चुनावी नज़र देखना नहीं चाहिए। जो हिंदू है, जो भी हिंदू है, उस हिंदू को ये आज का कार्यक्रम, ये ऐतिहासिक क्षण को खुशियों से मनाना चाहिए। चुनाव की बात, राजनीति की बात तो कभी भी किया जा सकता।
नहीं, आप हिंदू की बात कर रहे हैं, कल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने भी हिंदुत्व की बात की, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं हिंदू हूँ, मैं हिंदुत्व नहीं मानता। इसको आप कैसे देखते हैं? आप जब आज कह रहे हैं कि जो हिंदू है उसने इसको बड़े उत्साह के साथ आज के दिन को मनाना चाहिए, राहुल गांधी के इस बयान को कैसे देखते हैं?
मैं नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा उनके बारे में। अगर मैं इंसान हूँ तो इंसानियत होना चाहिए। सिर्फ इंसान हूँ, इंसानियत नहीं है, इंसान का कोई मतलब नहीं।
मतलब आपका कहने का मतलब क्या है, थोड़ा समझा के।
मैं, मैं, मैं कह रहा हूँ कि हम इंसान हैं तो हमारे में इंसानियत होनी चाहिए। हम हिंदू हैं, हमारे में हिंदुत्व होना चाहिए। अगर हमारे में हिंदुत्व नहीं है तो हम हिंदू काहेगा?
इसलिए मैं कहा ना कि इंसान है, इंसानियत नहीं हुए इंसान का है।
ये ना राहुल गांधी जो बात कर रहे हैं कि वो हिंदू की बात कर रहे हैं, हिंदुत्व को नकार रहे हैं, तो कुल मिलाकर उन्होंने इसका मतलब वो हिंदू नहीं है, इस, इस तरह का।
नहीं, मैं, मैं नहीं कहूँगा, उनका विचार है। मैं इतना ही कहता हूँ, इंसान में इंसानियत होनी चाहिए। हिंदू है तो हिंदुत्व होना चाहिए, हिंदुत्व नहीं रहेगा तो हम खाली हिंदू का पट्टा लगा के घूमें, उससे मुझे लगता है हमारा, हमारा, हमारी जो आस्था है, हमारी जो आत्मा है, जो बाबुलनाथ भगवान शंकर के चरणों में समर्पित है, ये पूरा नहीं होगा।
मेरा आपसे आखिरी सवाल है, उत्तर प्रदेश के चुनाव है, आप भी उत्तर प्रदेश में कई बार दौरा करते रहते हैं, भले आपकी राजनीति महाराष्ट्र में आप करते हो, उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार बनाती हुई दिख रही है आपको? क्योंकि अखिलेश यादव ये दावा कर रहे हैं कि क्लीन स्वीप जो है वो समाजवादी पार्टी चुनाव में करने जा रही
अब वो तो यहाँ तक कहते हैं जो भी उद्घाटन होता है ये मैंने किया था, ये मैंने किया था। उन्नीस सौ बहत्तर में जिस नहर का उद्घाटन शुरुआत हुई थी, उस समय पैदा हुए थे मुझे मालूम नहीं। उन्होंने कहा मैंने भी इसकी शुरुआत करी थी, जो भी होता मैंने भी शुरुआत करी थी, पूर्वांचल मैंने किया था, ये मैंने किया था। वो तो चार सौ सीट ले रहे हैं, खाली तीन सीट छोड़े हुए हैं। उत्तर प्रदेश की जनता जब चुनाव की तारीख आएगी और जब नतीजा आएगा तो बताएगा चार सौ सीट किसको मिली, तीन ही सीट छोड़ा है। अब तीन सीट में भाजपा, कांग्रेस, दूसरी अन्य पार्टियां, देखे तीन में कौन बांटता है, चार सौ तो ले गए वो। तो वो जो जुमला है चार सौ का, जो जो मैंने ये किया, मैंने ये किया, आने वाले समय में उत्तर प्रदेश की जनता जरूर दो हज़ार सत्रह दोहराएगी।
है। शुक्रिया बात करने से। कुल मिलाकर कृपा शंकर सिंह जो है वो साफ तौर पर यहाँ पर कहते हुए दिख रहे हैं कि Kashi Vishwanath Corridor का जिस तरह से उद्घाटन आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी में करने जा रहे हैं, उसको लेकर लोगों में खासा उत्साह है। इसको चुनाव से जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो चुनावी राजनीति समझते हैं वो निश्चित तौर पर इस पूरी जो बीजेपी की मूवमेंट है उसको चुनावी राजनीति से जोड़ते हुए दिख रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि चुनाव पर इन तरह के इवेंट्स का किस तरह से असर पड़ता है। कैमरा पर्सन आसिफ के साथ रौनक कुकड़े, ABP news, मुंबई।
ABP news आपको रखे आगे।